Hi friends, welcome to my channel Wrestling Badshah. मैं हूं यश। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे backlash pay per view के predictions के बारे में। दोस्तों, backlash pay per view बस दो दिन दूर है और हमें बहुत सारा एक्साइटमेंट एंड मजा आने वाला है। कुछ टाइटल चेंजेस हमें देखने मिल सकते हैं और अनएक्सपेक्टेड विनर्स भी। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा backlash pay per view के रिजल्ट्स प्रेडिक्शन जो होते हैं हंड्रेड परसेंट करेक्ट। दोस्तों, backlash pay per view की डेट है May six two thousand eighteen. इसका वेन्यू है न्यूयॉर्क न्यू जर्सी और इस पेपर व्यू का थीम सॉन्ग है चैंपियन। दोस्तों, फर्स्ट मैच होगी for cruiserweight championship Cedric Alexander versus Buddy Murphy. दोस्तों, ये मैच अब तक फिक्स नहीं हुआ है पर ये मैच हो सकता है और इस मैच में हमें बहुत सारे हाई फ्लाइंग एक्शंस देखने मिलेंगे। तो फिर according to rumours and betting odds, I pick the winner and your new cruiserweight champion Buddy Murphy. Second match is for SmackDown Live women's championship, Carmella versus Charlotte Flair. दोस्तों, ये मैच एकदम इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि आइकॉनिक ड्यूओस भी इंटरफेयर कर सकती है इस मैच में। और दोस्तों, वैसे भी कार्मेला अपने हील टैक्टिक से बड़े मैचेस जीती है हिस्ट्री में। तो फिर according to rumours and betting odds, I pick the winner and still your SmackDown Live women's champion Carmella. Third match is for Raw women's championship, Nia Jax versus Alexa Bliss. दोस्तों, ये rivalry between former best friends एकदम अलग लेवल पर पहुंच गई है और मुझे ज़रा भी नहीं लगता कि ये rivalry backlash pay per view में खत्म होगी। तो फिर according to rumours and betting odds, I pick the winner and your still Raw women's champion Nia Jax. Fourth match is for Intercontinental Championship, Seth Rollins versus the Miz. दोस्तों, अगर ये मैच में मिज नहीं जीते तो ये लास्ट टाइम होगा फिलहाल के लिए कि मिज कम्पीट करेंगे फॉर इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप। और वैसे भी रॉ में Seth Rollins and Finn Balor की राइवलरी तो हमने देखने मिल रही है। तो फिर मुझे नहीं लगता कि ये मैच मिज जीतेंगे क्योंकि U S championship already SmackDown Live में है। तो फिर according to rumours and betting odds, I pick the winner and your still Intercontinental champion Seth Rollins. Next match is for United States Championship, Jeff Hardy versus Randy Orton. दोस्तों, ये मैच एक baby face versus baby face की मैच है और वैसे भी जेफ हार्डी ने रिसेंटली यू एस टाइटल जीता है और फिर मुझे नहीं लगता कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई उनसे चैंपियनशिप इतने जल्दी ले लेंगे। तो फिर according to rumours and betting odds, I pick the winner and your still United States champion Jeff Hardy. Six match, Daniel Bryan versus Big Cass. दोस्तों, ये राइवलरी एकदम बेसिक है क्योंकि रिटर्निंग बिग कैस ने डैनियल ब्रायन पर अटैक किया था। दोस्तों, मुझे लगता है कि ये फ्यूड हमें मनी इन the bank तक देखने मिल सकती है और फिर शायद उसके बाद हमें डैनियल ब्रायन और मिज की फ्यूड देखने मिले। तो फिर according to rumours and betting odds, I pick the winner Big Cass.
Seventh match, A J Styles versus Shinsuke Nakamura for W W E championship, एक नो डिस्क्वालिफिकेशन मैच। दोस्तों शिंस्के नाकामुरा ने काफ़ी बार एजे स्टाइल्स को लो ब्लो दिए हैं और इसकी वजह से ये मैच एक नो डिस्क्वालिफिकेशन मैच रखी गई। इन दोनों की ये मैच थर्ड मैच होगी और वैसे भी June twenty nine and June thirty को डब्ल्यू डब्ल्यू ई का टोक्यो जापान का टूर है। फिर दोस्तों बहुत सारे चांसेस है कि हमें इस मैच में नाकामुरा की विक्ट्री देखने मिल सकती है। तो फिर according to rumours and betting odds, I pick the winner and your new W W E champion Shinsuke Nakamura. Eighth match, Braun Strowman and Bobby Lashley versus Kevin Owens and Sami Zayn. दोस्तों ये मैच एकदम प्रेडिक्टेबल होने वाला है, more like a squash match. हमें तो बस एक चीज़ देखनी है इस मैच में कि कौन सबसे ज़्यादा डोमिनेट करता है, बॉबी लैशली या फिर ब्रॉन स्ट्रोमैन। तो फिर according to rumours and betting odds, I pick the winner Bobby Lashley and Braun Strowman. Ninth match and the main event, Roman Reigns versus Samoa Joe. दोस्तों रोमन रेंस स्ट्रेट दो बार हार चुके हैं ब्रॉक लेसनर के सामने। और दोस्तों वैसे भी रोमन रेंस और समोआ जो के मैच के लिए कोई खास बिल्डअप तो हमें देखने नहीं मिली है। एक बात तो है कि हमें इस मैच में मजा आने वाला है, मैच बड़ी फिजिकल और ब्रूटल होने वाली है। पर according to rumours and betting odds, I pick the winner the big dog Roman Reigns. तो फिर दोस्तों ये था हमारा backlash pay per view का फाइनल predictions. तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको कैसा लगा हमारा वीडियो और आपकी कौन सी फेवरेट मैच है पूरे backlash के match card में और आप उसमें किससे विनर पिक करेंगे। तो guys please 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 like, comment, share and subscribe to our channel Wrestling Badshah. Peace out.